किसान भाईयों, अगर आप भी अपने खेद में इस तरीके से धान में कल्लो की संख्या बढ़ाना चाहते हैं, तो इस वीडियो को जरूर देखिएगा पूरा, क्योंकि इस वीडियो में हम पूरी जनकरी आपको देने वाले हैं, कि कैसे आप कल्लो की संख्या को बढ़ा सकते और अपनी धान की पैदावार को कैसे आप बढ़ा सकते हैं, कौन-कौन सी खादे देनी है, आपको कितनी मात्रा में देनी है, कब देना है, क्या-क्या साउधानिया रखनी है, सब कुछ इस वीडियो में बात करने वाले हैं, चलिए आपको कुछ दिन पीछे ले चलते हैं धा देना है, तो भी आपको हम बताएंगे तरीका आप कैसे यहाँ पर करने कुछ संख्या बढ़ा सकते हैं, लेकिन आपको जब भी धान की रोपाई करें, तो उस समय आपको धान की फशल में जब आप लास जुदाई करते हैं, उस समय आपको डिये पी जरूर देना है, 40-45 kg आप 50 kg दे सकते हैं, अगर आपने, जब डिये पी डाल देंगे अपने बेसल डोज में, तो आपके धान में जो करलो के संख्या है, वो काफी आटोमेटिक बढ़ती है, लेकिन उस में थोड़ा समय लगता है, लेकिन होता क्या है, हम अपने हाँ देखते हैं कि संभाईयों क कि उनको समय नहीं है बिल्कुल भी, आज अगर डाल देंगे तो दो-चार दिन के बाद जैसे ही कुछ उनको रिजल्ट अच्छा नहीं दिखा तो फिर से बोलेंगे कुछ उनको फिर डालना है, तो इस तरीके से थोड़ा सा टाइम लगेगा उसमें, और आपको हम बताते ह कि क्या क्या आप डालके अच्छे कल्ये अपनी फसल में ले सकते हैं, देखिए आपको नमी दिख रही है इस खेत में, आपको नमी इस तरीके से खेत में अपने बना के रखना है, पानी भले ही खेत में ना भरा हो, ज्यादा नहीं पानी भरा हो तो और अच्छा है, हलका प तो उतना अच्छा ग्रोथ नहीं पकड़ता है इसलिए आपको नमी बना के रखना खेत में और दूसरी चीज़ आपको क्या ध्यान रखना है जब आप बेसल डोज में डिएपी डाल चुकी होंगे पहले तो आपको यह टाइम मिल जाता है खरपतवार नियंद्रन का अगर आ जैसे में होता क्या है कि जब आप फसल की बड़ी आती है तो उस समय खरपतवार मारने के लिए आपको दवा डालनी पड़ती है और दवा का डोज फिर बढ़ाना पड़ता है उससे धान की फसल पर काफी एफेक्ट आता है इसलिए आपको जब आप बेसल डाल के आप धान की रोपाई करेंगे तो कोई समस्या नहीं आएगी आपकी धान की फसल है वो ग्रोथ पकड़ लेगी और जो खरपतवार है वो जैसे ही दो तिन पत्ति की हो जाए यानि 15 से 20 दिन की 25 दिन की फसल आपकी हो जाए तो उस समय आपको पहले खरपतवार नाची ही रालना है यूरिया का यूरिया के साथ आपको क्या मिलाना है पहले यूरिया के साथ आपको मिलाना है जिंक सलफेट तीन से पांच किलोगराम प्रतेकड के हिसाब से अगर आपने पहले जिंक दे दिया है उससे पहले आप डाल चुके हैं तो जिंक के अलावा आप जिंक को छोड़ दीजिए आप उसके साथ फेरस सलफेट दीजिए पहली यूरिया के साथ आप फेरस सलफेट जो है 10 किलोगराम मात्रा रखी है उसकी उसमें आपको फेरस सलफेट भी मिलेगा साथ में सलफर भी होता है यह डालने से बहुत ही अच्छा यल्टाता है आप देखेगा फेरस करन होता है जो बहुत ही ज़्यादा महत्पूर्ण होता है फसल के लिए आपकी फसल को काला कर देगा अब पतियां काफी हरी भरी हो जाएंगी और कल्लों की ग्रोथ है वो काफी बढ़ी है आपको देखने को मिलेगी लेकिन नमी आपको बहुत ज्यादा रखना है खेत में नमी नहीं होगी पानी नहीं भरना है बार बार करें कि आपको पानी अगर निकालने की ब्वस्ता है तो अगर ज्यादा पानी भर जाता है तो आप उसको कल्ले जब बन रहे है उसमें आप निकाल दीजे तो और ज्यादा आपके कल्लों की संख्या बढ़ जाएगी उसके ब करने काम के lahat हो जाएगा यहाँ पर देख़ें मिटी में नमी इस तरीके से एकर रहती है क्योंकि बारिज भी उती रहती है कभी कभी तो ऐसे में जो मिटी है वो बराबर ठर रहती है और आपके खेद में कोई खर्वतवार नहीं होगा तो बहुत बढ़िया आपको रिजल्ट देखने को मिलेगा और कुछ चीज़े हैं वो भी आपको बता देते हैं आपको क्या करना है देखिए बेसल डोज में आपने दे दिया डियेपी आपने डियेपी नहीं दे पाया बेटे बेसल डोज में तब आपको कैसे अपने धान की फचल में ग्रोथ दे पाएंगे करले कैसे ज़्यादा निकाल पाएंगे क्योंकि फासफोरस तो आपने दिया नहीं है फासफोरस का में काम होता है जड़ विकास करना जब जड़े विकास होगा तब ही आपके जो फचल है वो करलों की संकह जादा निकाल लेगी तो ऐसे में आपको क्या करना है जब आपकी धान की फचल रोपाई से लगभग आपकी पकचीस दिन की फचल हो जाये बीच से पकचीस दिन रोपाई के हो जाए और आप पहली या फिर आप जो पहली यूरिया का ड़ाज यो दे चुके था फेरसलपेट या जिंक जो भी आपने दिया है वो अगर आप दे चुके है तो उसके तीन चार दिन के बाद या एक हफते के अंदर अंदर आपको जो पीके आता है किसी भी अच्छी कंपनी का इसे इंपीक को कहुआ वो इन पीके कहुं सा लेना है आपको 1260 1260 वाला जो इन पीके है वो अगर आप लेके एक किलोग्राम मात्रा उसके लेनी है और उसको आप सव लिटर पानी में घोल के अपने खेत में अच्छे से स्प्रेक कर देजिए लेकिन ध्यान रखे कि इस पर आपको उसमय करना है जब आसमान थोड़ा साफ रहे तो कम से कम त सस्ता मिलता है ज्यादा महेंगा भी नहीं आता है डेट 200 रूपे का मिल जाता है इफको का 200 या 200 रूपे का कुछ आता है तो आप वो ले लिजेगा सबसे बढ़ी है जल्ट उसका देखने को मिलता है और क्योंकि उसमें फासपरस की मात्रा जो है 61% है तो वह बहुत बढ़ आपको लगबग आप भी इमान लिजे कि आपकी जो रोपाई हो चुकी है उससे आपको 30-40 दिन के अंदर अंदर आपको दूसरा डोज देना है क्योंकि कल्ले निकलने का समय होता है वह 50-60 दिन के अंदर अंदर लगबग खतम हो जाता है तो उससे पहले आपको सारा इंज देना है वह आपको क्या उसमें देना है आपको लेना है 35-40 किलोग्राम यूरिया और साथ में आपको लेना है सागरी का इफको की सागरी का आपको लेनी है या फिर क्रभगो की सिवारी का आती है वह आप ले सकते हैं लेकिन दोज उसका रहेगा 10 किलोग्राम पर तेकड के तो इन दोनों चीजों को आपको मिलाना है बहुत अच्छे तरीके से और उसके बाद देखेंगे आपको जैसे आप डाल देंगे तो आपकी फसल जो है उसके 15-20 दिनों के बाद आपको रिजल्ट देखाई देगा उस आपके खेत में तब तक आपको कुछ नहीं देना है उस इस तरीके से दिखेगी क्योंकि ये देखिए इस तरीके से जो फसल दिखती है न तो देखने में बहुत हरा भरा और खेत भी अच्छा लगता है पूरा खेत भढ़ चुका है तो ये तरीका है दोस्तों आपके धान में कल्ले बढ़ाने का अगर आपने अभी तक इसमें से किसी रोके तो आप उसका जरूर समाधान करें बाकी आपको जो हमने बताया है उसके आधार पे आप बहुत अच्छा अपना फसल का मिंटेंस कर पाएंगे बहुत अच्छी आपकी फसल चलेगी तो इस वीडियो में बस इतना ही रखते हैं अगर आपको हमारी जनकारी पसं को लिजेगा